संत निरंकारी चैरी टेवल फाउंडेशन के पोर्जेक्ट अमरीत का सफ़ल आयोजन जल परमात्मा का वर्दान है हमें इस अमरीत की संभाल करनी है जनपत एटा 25 फ्रावरी 2024 को सत गुरु माता सुदिक्षा जी महाराज यो निरंकारी राजपिता रमीत जी की पाउन आशिरवास से प्राता आठ वजे अमरीत पोर्जेक्ट के अंतरका स्वक्ष जल स्वक्षमान परियोजना के दूसरे चरण का सुबाराम आगरा रोड इस्तित हाजारन नहर पर निरंकारी भक्तों ने सफाई अभियन चलाया मीडिया परवक्ता अमित कुमार ने बताया कि बाबा हर्देव सिंग्जी महराज के सिक्षाओं से प्रेरित या है परियोजना समस्त भार्द वर्ष के 27 राज्यों एयों केंद्र शाषित परदेश्यों के 15-133 जाधिक अस्थानों पर 11 लाग से भी अधिक स्वय स्योकों के सजोक से एक साथ बिसाल रूप में आविजित की गई है जिसमें एटा के निरंकारी भक्तों ने भी भाग लिया संत निरंकारी मीशन के समाजिक सका संत निरंकारी चरिटेबल फाउंडेशन के तत्वधान में बाबा हर्देव सींजी की अनन्त सिखलाईयों से प्रेनरा लेते हुए पोर्जेक्ट अम्रीत कायोजन किया गया इस वर्ष आवो समारे जमना किनारे के मूल संदेश द्वारा इस पर्योजना को एक जन जागरी का रुप प्राप्त हुआ इस अवसर पर संत निरंकारी मीशन के सभी आधिकारी गण गणमाने अतितित तथा स्वय सेवक और सेवा दल के सदर से समलित हुए मीडिया परवक्ता ने सुचित करते हुए कहा इस कारकरम का आयोजन समस्त भारत में सिधा परसारन हुआ संद निरंकारी मीशन की बेव साइट के माधम से किया जिसका लाब देश एव बीदेश में बैठे भी सरधालों भक्तों ने प्राप्त किया इस अउसर पर दिल्ली वीशोविद्याले के हजारों चात्रों एव शिक्षकों के साथ साथ कई संस्थाओं यो पर्यावण सनक्षक से जूड़े हुए अनेक गणमान अतितियों ने भाग लिया रेडियो चैनल 92.7 बीग एफ एम एम भार सरकार संस्कृतिक मंतराले की भी इस अउसर प्रभागिदारी रही संद निरंकारी मंडल के सचीवें समाज कल्यान प्रभाईरी सिरी जोगिंदर सुखीजा जी ने बिस्तिर्त जनकारी देती हुए बताये कि पोर्जेक्ट अम्रित के दवरान सुरक्षा के हर बैधानिक माप डन का उचित रुप्च पालन किया गया है इस कारकरम के सभी सेवादारों आगंतुकों को बैठने जलपार पार्किंग उमलेंस से मेडिकल सुख्धाओं इत्यादी के सामुचित परवंद किया गया इस परियोजना में अधिक से अधिक जुआओं का सक्रियो दान रहा सिरी सुखा जी ने सुचित किया कि यह मुहिम क्यवल एक दिन की नव होकर हर महिने भीन भीन घाटोवा जल स्रोतों की स्वख्षता के साथ निरंदर चलती रहेगी पोर्जेक्ट अमरित के दूसरे चलंग का आरम करते हुँ निरंकारी राजपिता रमीजी ने सत्गुरु माता जी से पुर्व अपने सम्मोधन में कहा कि बाबा हर्देव सिंग जी ने अपने जीवन में हमें यही प्रनेड़ा दिखी सेवा ही भावना निश्काम रूप से होनी चाहिए न कि किसी परसंसा की चाह में हमें सेवा करते हुए उसके दर्सन का सोर करने की बजाए उसकी मूल भावना पर केंदिर तरहना चाहिए हमारा परियाज स्वय को बदलने का होना चाहिए क्योंकि हमारे आंतरिक बडलाव से ही समाज और दुनिया परिवर्तन आ सकता है एक स्वक्षाउ निर्मम मन से ही सात्विक परिवर्तन का आरम होता है सत्गुरु माता जी ने प्रजेक्ट अमरित के अवसर पाप ने आश्र बचनों में फरमाया कि हमारे जीवन में जल का बहुत महत्व है और यह अमरित समान है जल हमारे जीवन का मूल आधार है परमात्मा ने हमें यह जो स्वक्षें सुन्दर स्रिष्टी दी है इसकी देखवाल करना हमारा कर्तब्य है मानो रूप में हमने इस अमूले धरोहर का दुर्पयों करते हुए इसे परदूर्शित किया है हमें प्राकिर्ती को उनके मोल स्वरूप में रखते हुए उसकी स्वक्षता करनी होगी हमें अपने कर्मों से सभी को प्रेरित करना है न कि कि अष्ट लखी ओन ए suspects आए इसे झाए नाए यहाई उ यहाई वे देंगिक कि अने मीटा लखी हां अओसा ह ंए जा राव आए प्यक्व मैं से झाए गुज केंगा हो इस लाव, आ क्वाई यहाँ ए पिャुष जानी है ए प्रॉप्तों हुआ है पिरिंस है पिरिंस खाद बढब कर दोस्तों है झाल कि अ झाल का झाल